आप देख रहे हैं अभी तक की सबसे बड़ी और ताजिल खबर ATK न्यूज चैनल पन इलान मस्क फिर बने दुनिया के सबसे अमीर आदमी जानिये टॉप फाइव डॉलत मंदों के नाम वर्ल्ड्स रिचेस्ट मैन Bloomberg Billionaires Index के मताबिक 2022 में 120 अरब डॉलर खोने के बाद टेसला और स्पेसेक्स की सफलता से उत्साहित मस्क ने गुरुवार 28 दिसंबर के अंत तक अतिरिक पाइनेमी नाइलन बेंड चार अरब डॉलर कमाएं दिल्ली टेसला और स्पेसेक्स के सीयो एलन मस्क फ्रांसीसी लगजरी टाइकून बर्नार्ड अर्नॉल्ट से खिताब वापस लेते हुए एक बार फिर दुनिया के सबसे अमीर आदमी वर्ल्स रिचेस्ट मैन बन गए हैं आप देख रहे हैं अभी तक की सबसे बड़ी और ताजी खबर एटी के न्यूज चैनल पर आपको इसी तरह के नए बड़ी और ताजी खबर के अपडेट के लिए हमारे चैनल को लाइक और सस्क्राइब कर दीजिए ब्लूमबर्ग बिलियनियर्ज इंडेक्स के मुताबिक दो हजार बाइस में 128 अरब डॉलर खोने के बाद टेसला और स्पेसेक्स की सफलता से उत्साहित मस्क ने गुरुवार 28 दिसंबर के अंत तक अतिरिक 95.4 अरब डॉलर कमाएं लग्जरी प्रोडक्ट्स की मांग में वैश्विक मंदी के कारण LVMH मोयट हैनेसी लुई वोइटन SI के शेरों में गिरावट के बाद उनकी कुल संपत्ती अब अरणॉल्ड से 50 अरब डॉलर से ज्यादा हो गई है इंडेक्स के मुताबिक मस्क की कुल संपत्ती अब 235 अरब डॉलर आखी गई है ये हैं दुनिया के टॉप फाइव अमीर आदमी अमेजन के फाउंडर जेफ बेजोस ने इस साल अपने अकाउंट में 70 अरब डॉलर से ज्यादा जोड़े और अब वे अरणॉल्ड के साथ दूसरे स्थान पर हैं जबकि मेटा के फाउंडर और सीओ मार्क जुकरबर्ग की संपत्ती में 80 अरब डॉलर से ज्यादा की बढ़ोत्री हुई है अर्नाल्ट 179 अरब डॉलर की संपत्ती के साथ दुनिया के दूसरे सबसे अमीर हैं इसके बाद बेजोस 178 अरब डॉलर माइक्रोसफ्ट के को फाउंडर बिल गेट्स 141 अरब डॉलर पूर्व माइक्रोसफ्ट CEO स्टीव बालमर 131 अरब डॉलर और जुकरबर्ग 130 अरब डॉलर हैं अमीर व्यक्तियों की सामुहिक नेट वर्थ में 1.5 लाग करोड डॉलर की बढ़ोतरी इंडेक्स के मुताबिक 2023 में 500 सबसे अमीर व्यक्तियों की सामुहिक नेट वर्थ में 1.5 लाग करोड डॉलर की वृद्धी हुई तकनीकी अरब पतियों की संपत्ति में 49 फीसदी या 868 अरब डॉलर की वृद्धी हुई आप देख रहे हैं अभी तक की सबसे बड़ी और ताजी खबर ATK News चैनल पर आपको इसी तरह के नए बड़ी और ताजी खबर के अपडेट के लिए हमारे चैनल को लाइक और सस्क्राइब कर दीजिए चैनल को प्यार और सपोर्ट करने के लिए आपको दिल से धन्यवाद